Hello everyone, welcome back बच्चों। सो, देखो यहाँ पर सबसे बड़ा क्वेश्चन जो बच्चों आपकी साइड से मुझे मिल रहा है Instagram पे और सभी मैसेज कर रहे हैं कि सर थोड़ा CHOICE FILLING के बारे में बता दो आप कि हम इसको चेंज कर सकते हैं, कब चेंज कर सकते हैं, कैसे चेंज कर सकते हैं, मॉक सीट अलॉटमेंट वन के बाद चेंज कर सकते हैं, टू के बाद चेंज कर सकते हैं या नहीं चेंज कर सकते हैं। मान लो कुछ गड़बड़ हो गई या फिर मुझे ऑर्डर चेंज करना हुआ तो कैसे होगा। हम्म, तो मैं आपको बहुत क्लियरली सिंपल लैंग्वेज में सब कुछ समझा देता हूँ, ठीक है। So today is twenty first of October, ठीक है, और आज शाम पाँच बजे तक, इवनिंग पाँच बजे तक आप जितने चेंजेस चाहें उतने चेंजेस कर लीजिए, ठीक है। पाँच बजे वो लॉक हो जाएगा बच्चों, CHOICE FILLING आपका, जो भी आप, अ, ऑर्डर फिल करके खुद लॉक करना चाहें खुद लॉक कर सकते हैं, नहीं तो वो पाँच बजे तक खुद ऑटो लॉक हो जाएगा पाँच बजे। उसके बाद क्या होगा, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अक्टूबर मतलब कल मॉक सीट अलॉटमेंट वन का आपको डिस्प्ले होगा कि आपको कौन सी सीट अलॉट हो रही है, ठीक है। आपने जो भी प्रेफरेंस ऑर्डर बढ़ा होगा वो क्या देखेंगे, लास्ट दो तीन साल की, अ, closing opening rank cut off देखेंगे एंड उसके हिसाब से आपको जो भी, अ, कॉलेज मिल सकता है वो आपको उधर डिस्प्ले कर देंगे। अब सपोज किसी बच्चे को एन आई टी जालंधर मिल गया, ठीक है, सी एस मिल गया, केमिकल मिल गया, बट उसको लगता है कि मुझे उससे ऊपर का भी एन आई टी मिल सकता था अगर मैं उसको ऊपर रखता, है ना, और उसको बच्चे ने उसको नीचे रख दिया था। सपोज उसने एन आई टी वारंगल नीचे रख दिया था, तो वो क्या कर सकता है, कल पाँच बजे के बाद, ठीक है, फिर से वो ओपन हो जाएगा बच्चों, ठीक है, और आप उसके अंदर जितने चेंजेस करना चाहो उतने चेंजेस कर सकते हो, किसी को भी ऊपर किसी को भी नीचे, अपनी समझ से जो भी आपने लिस्ट बनाई है उसमें चेंजेस कर सकते हो, ठीक है। ऐसे ही फिर ट्वेंटी थर्ड को इवनिंग को पाँच बजे वो आपने लॉक किया तो ठीक है, नहीं तो वो ऑटो लॉक हो जाएगा आपका जो भी ऑर्डर है। फिर twenty fourth of October morning दस बजे, ठीक है, फिर से वो क्या होगा बेटा, आपको, अ, मॉक सीट अलॉटमेंट टू का रिजल्ट डिस्प्ले कर देगा कि आपको कौन से कॉलेजेस मिल रहे हैं जो आपने फिल किए थे उसके अकॉर्डिंग, जो भी आपने प्रेफरेंस ऑर्डर डाला था CHOICE FILLING में उसके अकॉर्डिंग कौन-कौन से कॉलेज मिल रहे हैं, ट्वेंटी फोर्थ को आपको बता दिया जाएगा बिल्कुल क्लियरली कि ये कॉलेज आपको मिल रहा है। अब हो सकता है आपसे फिर से थोड़ी बहुत गलती हो गई हो या फिर आपने किसी से बात की हो और आप कुछ चेंजेस करने चाहते हैं, तो आप उसमें फिर से चेंजेस कर सकते हैं बच्चों, ठीक है। और ट्वेंटी फिफ्थ को इवनिंग पाँच बजे तक जितना चेंज करेंगे आप कर सकते हैं, उसके बाद वो परमानेंट लॉक हो जाएगा बेटा, ठीक है। तो आप जब जो भी CHOICE FILLING अपनी कर रहे हैं बहुत अच्छे से जितने लोगों को दिखा सकते हो, जितने लोगों से पूछ सकते हो, जितने सीनियर्स से या जहाँ से भी आप इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हो, यूट्यूब पे भी इतना इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, वहाँ से अच्छे से समझ के अपनी CHOICE FILLING का ऑर्डर फिल करना। स्पेशली जब आप सेकेंड राउंड का मॉक मॉक डिस्प्ले देख चुके होगे, ठीक है? क्योंकि उसके बाद चेंजेस होने बहुत मुश्किल है, चेंजेस नहीं होते, मैंने पहले भी बताया था आपको। और बाकी बच्चे फिर बहुत परेशान होते हैं, जैसे अभी मैंने देखा आइज़र में या फिर बिट सेट में बच्चों ने बहुत ऐसे मिस्टेक्स की हैं, तो अभी आप थोड़ा समझ के ऑर्डर फिल करना, ठीक है? तो उसके बाद वो ट्वेंटी फिफ्थ की इवनिंग को पाँच बजे सब लॉक हो जाएगा बेटा, सब ऑटो सेव हो जाएगा, ऑटो लॉक हो जाएगा। एंड ट्वेंटी सिक्स को वो सारा डाटा कलेक्ट करेंगे और ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अक्टूबर, ठीक है, मॉर्निंग में दस बजे आपका फाइनली क्लियर हो जाएगा कि फर्स्ट राउंड में आपको कौन सा आईआईटी, कौन सा एनआईटी, कौन सा जीएफटीआई, कौन सा ट्रिपल आईटी आपको अलॉट हो रहा है। तो twenty seventh of October will be a big day, counselling का फर्स्ट रिजल्ट आएगा, है ना। और ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अक्टूबर को दस बजे मॉर्निंग में आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है। तो मुझे लगता है मैंने सारे क्वेश्चंस के आपके आंसर दे दिए। अभी भी मैं आपको पहले से बता रहा हूँ बेटा, CHOICE FILLING जो आप करोगे उसको तीन चार पाँच छः दस बार तक चेक कर लेना अच्छे से, और अपने किसी बड़े से भी चेक करा लेना कि आपको जो ऑर्डर चाहिए, कॉलेज चाहिए, वो आपको मिल गया है। जो भी आपको चाहिए कॉलेज, जिसके जो भी आपको लगता है कि मुझे ये कॉलेज मिलेगा तो मैं उधर जाना चाहता हूँ, मेरा ड्रीम कॉलेज है, डिपेंडिंग अपॉन योर मार्क्स, उसको हायर प्रायोरिटी पे डालना ताकि आपको जल्दी से जल्दी वो मिल जाए। ऐसे ही फिर सेकंड राउंड होगा, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स, उन सबकी इन्फॉर्मेशन मैं देता रहूँगा आपको, कब कितनी फीस सबमिट करनी है, क्या करना है। पुरानी वीडियो का भी मैं लिंक इधर डाल दूंगा जिसमें मैंने सारी इन्फॉर्मेशन आपको बता रखी है, ऑल द बिजनेस रूल्स, ठीक है, ऑफ JOSSA 2021। और कुछ कम आपको डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन में बता देना बेटा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। बाकी बच्चों को भी हेल्प करें क्योंकि काफ़ी बच्चों का अभी भी ये डाउट होगा, और अगर अभी भी कोई डाउट रहता है आप कमेंट सेक्शन में बिंदास बोलना, I will try to answer. All the very best बच्चों, बाय बाय बच्चों, थैंक यू।